हैदरबाद संसदिय शेत्र के सांसद असदुदिन ओवसी की कार पर हुई गोली बारी के विरोध में M.I.M. पार्टी के तत्वावधान में हैदरबाद पुरान शेर बंद का आयुजिन किया गया बंद के मध्य नजर कोई अपरिया घटना न हो इसके लिए पोलिस ने बंदोबस तैनात किया गया यह ऐसा हो तो केंद्र सरकार ने सांसद असदुदिन की सुरक्षा के लिए Z कैटेगरी की सुरक्षा सुवीता प्रदान करने का निरने लिया है हैजराबाद के मजलिसी सांसद की कार पर हुई गोली बारी की घटना के मद्दे नजर असदुदिन ओवैसी को CRPF वालों की सुरक्षा प्रदान करने का केंद्र सरकार ने निरने लिया है ग्यातव यह है कि सांसद की कार पर गोलियां चलाने वाले दो आरोपियों को गिरफ्तार किया गया गुरुवार के साहें उत्तर प्रदेश की चुनाव प्रचार समाप्त कर हापूर जिले से दिल्ली लाउड़ते समय हापूर घाजियाबाद मार्क परस्तित शिजारसी टोल प्लाजा के पास असद की कार पर हमला वरों ने गोलियां चलाई थी इस हमले में कल ही दो ग्यक्तियों को गिरफ्तार किया गया इस बात की जानकारी उतरप्रदेश के पुलिस महानेदेशक प्रचांत कुमार ने दी उन्होंने बताया कि दोनों आरोपियों के पास से हमला किये इस्तेमाल किये गए हत्यारों को बरामत कर लिया गया है एक धर्म के खिलाब सांसत द्वारा की गई टिपणियों से हमें मानसिक आहत हुआ है हमलावरों ने कहते हुए ही यह कारवाई की इन दोनों आरोपियों को ने आयले में पेश कर आगे की कानोनी कारवाई की जाएगी स्वास्त मंत्री हरीश राव ने नामपली स्थित MNJ अस्पिताल में मोबाल कैंसर जांस थता सिटी स्कानिंग बस का उद्गार्टन किया इस कार्यक्रम में राज्य के घिरह मंत्री मैमोद अली मंत्री दलशानी श्रीनवास यादव सहित कई विधायक एवन पार्शदो सहित अधिकारी आदित उपस्तित हुए स्वास्त मंत्री हरीश राव ने कहा कि कैंसर की प्राथमिक स्थिती में ही पहचान की गई तो उसे पूरी तरफ से समप किया जा सकता है उन्होंने बताया कि मोटापा बढ़ जाने से कैंसर का खत्रा भी बढ़ता जाता है मंत्री ने लोगों को सतर करते हुए कहा कि धूमरपान जैसी बुरी आदतों को त्याग देना चाहिए उन्होंने बताया कि मुख्यमंत्री KTR के आदेशानुसार प्राधमिक स्वास्थ केंद्रों में कैंसर स्क्रीनिंग सेवाएं आरम की गई है हरिस राव ने बताया कि राजी में TRS सरकार आने के बाद से MNJ अस्पताल का बजट दुगना हो गया है यहां उप्चार हेतो आने वाले रोगियों की भैतर तरिक्षि से उप्चार स्विधायें प्रदान की जा रही है वो कप्पडु कैंसर उच्चिन नंटे मनशी इनका जीवतम ऐपोई इन्दिया ने ट्वेंटि परिसीतिले नुँची मरी डॉक्टरलू एन्नो रकाल नूतन वैज्य विधानान इंप्रू जेसकोनी चाला वरकु मरी कैंसर उच्चिन ने ट्वेंटि पेशन्स नुगोडा मनम बत्किन्च को गल्वूता उन्ना कानी रोज़ रोज़कु प्रपंचे वयाप्तंगा देश वयाप्तंगा कैंसर व्यादि ग्रस्तोल संक्य पेर्गुतू बोता वोंदी इपड़ वरकु वन्दरकाल कैंसर लनुद गुट्पिन्चे नम्चे रम जिरिकिन। गुटका सिगरेटल दागडमू धुमा पानमू दिन यंता तकिच को गलगुते मनमू अंता वरकू मनमू की कैंसे नु निवारिंचे अवकाश मुझे। मंत्री ने इसी संदर में बताया कि तिरोमला में अन्नमया परियोजना की भांती बद्राद्री में भक्त रामदास परियोजना स्थाफित करने का राज्य सरकार ने निर्णेलिया है। भक्त रामदास संगीत महाविद्याले तथा रमाप्रभा के नेत्रत्तों में नौरत्न कीर्तन संगीत कारेक्रम आयश्जित की आगया। पईना मरी इरोजु इकड़े टैंग बेंड पईना संगीत महाविद्याले पाड़त्तु इंचलंगानलों पुट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट् कममलों कोड़ माँ पुट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट् मादिगा रिजवेशन पूराड़ समीती के अध्यक्ष मंदा कृष्ण मादिगा ने कहा कि मुख्यमंदरी केस्यार को अंबेत करकी प्रती आदर नहीं है यह उनके साथ वर्षों के साषन के विशलेशन करनी से पता चलता है इस मौके पर मंदा कृष्ण मादिगा ने बताया कि राज्जी विधान सभा में केस्यार ने कहा था कि अंबेटकर द्वारा रचित सम्विधान की दारातीन के अनुसार ही तेलंगाना राज्जी हासिल किया गया है लेकिन दुरुभागी की बात है कि केस्यार ने आज तक एक बार भी अंबेटकर की प्रतिमा पर पूल माला नहीं चड़ाई मंदा कृष्णा माधिगा ने कहा कि केस्यार राज्जी की जनता को अपनी चिकनी चुबडी बातों से विश्वास में लेकर उन्हें गुमरा करने में लगे रहते हैं उन्होंने केसियार को चेतावनी देते हुए कहा कि केसियार सम्विधान बदलने की जो बात कर रहे हैं उस विशे में जनता इसे देख खामोष रहने वाली नहीं है इसका मूत और जवाब दिया जाएगा दौरला आधिपत्यान की चेक परतू नहीं दौरला अहंकारान की चेक परतू नहीं यू चेक परत्ड़ान की कारन में यहन दे आननना पोट अमबेट करेगा दा अम्Бेरकर राशन राज्यागम और राज्यागम और पुन्द harshवध पर्णा पावर हक्को लें गदा डाक्टर बाबस अम्बेरकर राशन राज्यागम आ राज्यागम प्रारमम में दानिमनु David P.T. दलत संगो ने कहा कि भारत के सम्विधान का अपमान करते वे दलत संगो ने मांग की कि वे अंबेदकर की प्रतिमा का दुगदा भिशिक कर अपनी गलतियों के लिए शमाय आचना करें हैदरबाद जिला माला महनाडू के नेताओं ने याद दिलाया कि भारत के सम्विधान की धारा तीन के अनुसार ही तेलंगाना राज्जी घटित हुआ है दलित नेताओं ने बोहिनपल्ली स्थित साख सब्जी मार्केट के समीप स्थित अंबेटकर प्रतिमा के समक्ष खड़े होकर अपना विरोध प्रकट किया इस आउसर पर माधिगा रिजर्वेशन पोराट समीती हैदरबाद जिला अध्यक्ष ई किशन माधिगा माला महनाडो हैदरबाद जिला अध्यक्ष गुंडमनला नर्तिम्हा ब्यागरी नर्तिम्हा बोहिनपल्ली डिविजन कांग्रेस पार्टी अध्यक्ष नलाला राजि इशा का सचव चाड़ा विंकट रेड़ी ने कहा कि राजी सरकार शासनादेश 317 लाकर अध्यापकों को तकलीव देना उचित नहीं है। कामियों को संशो जीत कर आम अध्यापकों आधिका लिये सुविधा जनक्त। अध्यापकों प्रबुद्धों कनीसम प्रक्टिच कोरें। उद्ध्योग संगार नायकुंत्तु मात्राडी इक बदरील पक्क्योलो उन्ने ट्वण्ति थप्पुलनु सरिजेस्थे बाउटनुद्धनी सीपपार्टूर चेप्पिन। अध्यापकों प्रेट्चेवन प्रेट्चाव। सरे बार्या बत्तरा समस्योगटी परस्पर बदरील। परस्पर बदरीलक समन्चूशते एंता द्वान नंग हुन्द नंटे पात सर्वीस कोल पोल अठाग। आम आद्मी पार्टी के नेताओं ने कहा कि केस्यार कालेश्वरम रष्टचाचार की राजब बन गया है। उन्होंने कहा कि रोजगार अधी सूचना जारी किये बिना सरकार बेरोजगारों के जिन्दगियों से खिलवाड कर रही है। अमर वीरों के स्टूप पर विरोध तगट करनी गए नीताओं को पुलिस नहीं रोग दिया। आंकी की ततकाल रोजगार अजी सूचना जारी की जाए। आलन आंदोलन कर रहे आप कार्यकरताओं को पुलिस ने गिरफतार कर उन्हें पुलिस थाने भेज दिया। आलन दोड़ा गुर दोड़ पर बेटिंग लगा रहे गुरों को पुलिस ने गिरफतार कर लिया है। एलबी नगर एसोटी पुलिस ने दो संचालों को सहत कुल पांच लोगों को हिरासत में ली लिया। वाइस ओवर नाइन पुलिस ने इस बेटिंग गिरो के पास से 42 लाक रुपए नगट दो लैप्टाप तथा पांच सेल फोन बरामत किये हैं। राचकॉंडा पुलिस आयुक्त महेश मुर्लिधर भागवत ने बताया कि इस प्रकार की एनाइतिक कारवाईयों को अंजाम देने वालों के खिलाफ सक्त कारवाई की जाएगी। उन्होंने आनलाइन द्वारा घुरदावडी का बेटिंग करने वालों के खिलाफ सक्त खदम उठाने का आधेश थम्मदित अधिकारियों को दिये। आनलाइन बेटिंग राकेट नाटलो हरसरेस्थम्मंधी एको अनटसुने आर राकेट अधि बस्टेडम दरगिंधी। इस राकेट लो आधिगुरु ने एरेस्चेस्थुू यह अर्गिनाइजर्स दांटलो तरवत्तसभब और ओकाउंटन वालतो यह अवरु बुकिंग दिसकुनतनारों इद्धर पंटर या इदुगुरु नी कसड़ित वाल दगर नुंची नल्भई रंडु लक्षर उपायल नगत तरवता रंडु लाप्टॉप्स अधु मोबाइल पोन्स यन्नी रिकोवरी चेड़ दरकिंदी इ रैकेट की प्रधान निंदुद्लो तिर्मल रेट्टी जोजी रेट्टी यानी इना मना मिर्पेट पूल स्टेशन परजिलो नंदर्वनम अक्रा एना रिष्टेणस हुंदी अएना नेटिव वच्चेसी रेट्टी पालु मिलेच कुथ्तुर मंडल पालुमाकुल केवी पंजागुटा रग्स मामले की मुख्य आरोपी टोनी के सेचरों को टास्क फोर्स पुलिस ने गिरफतार कर लिया पुलिस के हाती चड़े यह तीनों एजेंट किन किन लोगों को मादक पतारतों की विक्री की इस कौन की पुलिस जांच करते हुए जानकर या जुटा रही मादक पदारत तसकरी मामले की जांच में पुलिस ने पता लगाया कि आफताब आरिफ इर्फान नामक तीन एजेंट टोनी से संबंदी लेन दिन की देखारे करते थे पुलिस ने बताया कि टोनी लगबग 15 बैंक खातों में मादक पदार्तों से संबंदी राशी जमा करता था इसी के अंतरगत आरिफ एजेंट द्वारा संचालित खाते में मार्थर 6 महनों की एवधी में लगबग 1 करोर रुपें की राशी जमा हुई गई पुलिस ने बताया कि टोनी इन एजेंटों की मदब से अपने लेंदें तता बैंक खातों का संचालन करता था जिस पर पूरी निगरानी कर जांच की जा रही है कैंसर की शिकार होकर स्वस्तु हे लोगों का यहां शाल उड़ा कर सम्मान किया गया इस आउसर पर डाक्टर ने संबोजित करते हुए बताया कि कैंसर आरंबिक दशा में पैचान कर उसका उपचार किया गया तो कैंसर को पूरी तरह से समाप्त किया जा सकता है उन्होंने बताया कि कैंसर के संबन में लोगों का भय दूर किया गया तो कैंसर रोग ही समाप्ट हो सकता है उन्होंने बताया कि उनका केंद्र कैंसर लक्षणों की पहचान कर उन्हें जड़ मूल से समाप्ट करने का उपचार करता है उन्होंने यह भी बताया कि लोगों के प्राणों की रक्षा करना ही उनके केंद्रगा तथा उनका मुख्य लक्ष है जब कराण प्राण्ज मित्र प्राण्ज मा करते लिए प्राण्ज है। कोई पोगा विदंगा शेप्पा लगे 20 परसंट इर्वाइश आता नाद सर्याइं ट्रीक्मिन आपनेचिड हो राइड़। 30 परसंट फैमिली मेंबर्स पेशंट को क्वाथी जबुन हो राड़। 50 परसंट यावइश आता वार्कु पेश्टी नास्कारों दुबबक को विदान सभा शेत्र के विधायक रगुनंदन राव नी राजना सिल्चिला जिल्ले के विमलवाडा राज राजिश्वेल स्वामी के दर्शिन किया इस अफसर पर विधायक नी स्वामी को सवाले अंतरगत बही दान कर अपनी माती अर्पित कर विशेश पूजा की भारतिये जनतापाटी विधायक रगुनंदन राव ने वेमलवाडा मंदिर में पूजा के उपरांट नागिरेटी मंडब जाकर वहां भी दर्शन किये के टियार अपने क्षेत्र तथा विधायक विधायक रगुनंदन राव ने विश्वास को कायम रखने तथा मंदिर के प्रती अपनी सद्धावना बनाए रखने का आगरह किया यह वेमलवाड कोच्चिन एमेले गरिगुनंच मिरवादपड कंडी वेमलवाड वकककन्नू शिर्सील वकककन्नों अपनी प्रती संदरबुल पूलब जबत्था वोच्चिन अपर सिर्सील अपुरिधिक एन्नी नीदुलोच्चिन एनधी एधी अधी ओकसर आलो चिंच इस अंधरबंगा बक्तिलक जेक्षिन एड़ पार्टलू, बक्तिलक वसं केटाइचिन एड़ वश्यन लोपला प्रजल बहरंगा अंगा नेको चर्च जरुच्छ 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 वारूत्तम मात्रम् जवाबुतार तनंगा बंजेक्पोड मनेदी इस अंधरबंगा बंजेच्छ जरुच्छ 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 जरु झाल झाल